So hi, welcome to the Education Wave, Success Made Easy. Solution Part 4. Definition of mass percentage. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Mass Percentage के बारे में। पिछली वीडियो के अंदर हमने Concentration के बारे में बात किया था, डेफिनेशन ऑफ Concentration के बारे में बात किया था और हमने उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स देखे थे Concentration के। सो, उसी टाइप का ही एक Mass Percentage टाइप है जो कि क्वांटिटेटिवली के अंदर आता है अंडर, ठीक है। सो, इसके Mass Percentage के बारे में आज हम पूरे डिटेल्स में पढ़ेंगे और हम एक एग्जाम्पल के थ्रू भी देखेंगे कि किस तरीके से हम Mass Percentage को डिफाइन या फिर निकाल सकते हैं। इसका Numerical हम देखेंगे अभी। सो स्टार्ट करते हैं इसके डेफिनेशन से। Mass percentage of the component of a solution is defined as, किस तरीके से हमें डिफाइन करना होगा Mass Percentage को। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो Mass Percentage है उसको W बाय W से हम यहाँ पे डिनोट करते हैं, ठीक है। सो uh, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ जो Mass Percentage जो किसी भी कंपोनेंट का निकालना है तो जो हमारे पास में मैथमेटिकल फॉर्मूला है Mass Percentage को निकालने का, सो मास यहाँ पे परसेंट से डिनोट कर रहा हूँ परसेंट को, ऑफ अ कंपोनेंट, ठीक है। मैं यहाँ पे मास परसेंट ऑफ कंपोनेंट लिख दिया मैंने। अब इसको डिफाइन कैसे करना है कि जो भी हमारे पास में सॉल्यूट है ऊपर, ठीक है, जो भी हमने कंपोनेंट डाला है या, ठीक है, मास ऑफ, यहाँ पे लिखना आपको mass of the component, component, ठीक है। और नीचे क्या लिखना है आपको, जो हमारे पास में जो टोटल सोल्यूशन बन के आएगा जब हम वो जो कंपोनेंट हमने मिलाया है और साथ में जो पहले सोल्यूशन मतलब कि कंपोनेंट मिलाने से पहले हमारे पास में जो सॉल्यूट प्रेजेंट था उन दोनों को जैसे हमने कंबाइन किया सो हमारे पास में सोल्यूशन आया। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि जो टोटल मास है जब बनेगा वो, so total mass of the solution. So ये तो हमारा हो गया Mass Percentage का फॉर्मूला। अब जहां पे भी परसेंटेज होता है आपको पता है कि वहां पे 100 जो है हमें लगाना मैंडेटरी होता है। सो, हमने mass percentage of the component का जो मैथमेटिकल फॉर्मूला है वो देखा, मास ऑफ द कंपोनेंट जो कि हमने मिलाया है upon total mass of the solution, मिलाने के बाद जो टोटल बना वो वो नीचे रखना है, इंटू हंड्रेड जैसे करेंगे ये हम हमें क्या दे देगा, mass percentage of the component. Suppose मेरे पास में यहाँ पे कुछ शुगर थे, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि शुगर के यहाँ पे मेरे पास में क्यूब्स थे। मैंने इसको क्या करा कि इस ये जो वाटर था पहले हमारे पास में, सपोज मेरे पास में वाटर का सोल्यूशन था पहले, सो वो हंड्रेड ग्राम था, क्या था, हंड्रेड ग्राम ऑफ वाटर था मेरे पास। अब मैंने क्या किया, ये जो मेरे पास में शुगर के जो क्यूब्स दिख रहे हैं, मैंने इसको क्या किया, इसके अंदर डाल दिया, डिसॉल्व कर दिया। और ये जो शुगर की जो क्वांटिटी थी वो मैं आपको बता दूं कि 10 ग्राम थी सिर्फ, ठीक है। कितनी थी? 10% हमने इस पूरे 100% वाटर के अंदर 10% मैंने ग्लू, अ, शुगर मिला दिया है, ठीक है। सो क्या हुआ कि उस 100% वाटर के अंदर जब 10% मैं मिलाऊंगा, सो जो वाटर की क्वांटिटी हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी मेरे पास, 90%। और जो हमारे पास में जो बाकी 10% जो वाटर था जिसके अंदर पूरा हमारा शुगर मिल चुका है, ठीक है, डिसॉल्व हो चुका है, वहाँ वो हमारा 10% हो जाएगा। सो इन दोनों को जब हम मिलाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा 100% सॉल्यूशन। सो इसी को किस तरीके से लिखेंगे कि हमने जो 10% यानी कि 10 ग्राम हमने शुगर लिया यहाँ पर, प्लस जो 90 जो, जो 90 ग्राम या फिर लीटर हम वो जो वाटर है उसको हम कह रहे हैं कि हमारे पास जो 90% है, ठीक है, 90 ग्राम सॉल्यूशन जो है वाटर का, ऑफ वाटर है हमारे पास में। जब हमने इसको पूरा, जब हम इसको प्लस करेंगे तो ये हमें एक सॉल्यूशन बना के देगा, ठीक है, वो कितना होगा, 100 ग्राम, ठीक है, 100 ग्राम ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। सो इस तरीके का ये तो हमारा हो गया टोटल, ये हमारा क्या है, total mass of the solution, total mass of the solution, ठीक है। हमने नीचे वाला हिस्सा इसको देख लिया। अब ये जो ऊपर वाला है mass of the component, mass of the component वो हिस्सा होता है, ठीक है, मास ऑफ द कंपोनेंट, ठीक है। मास ऑफ द कंपोनेंट क्या होता है कि जो हमने, जैसे कि हमने एक्स्ट्रा यहाँ पे सॉल्यूट मिलाया है सबसे ऊपर, जो एडिशनली जो कि वेरिएंट होता है, जो कि चेंज हो सकता है, ठीक है, तो जो हमने यहाँ पर सॉल्यूट, ठीक है, मिलाया है वो यहाँ पे उसका मास जो हमने कंपोनेंट उस सॉल्यूशन के अंदर मिलाया है, सो वो कितना है हमारे पास में, 10%, ठीक है, यानी कि 10 ग्राम यहाँ पे हमें शुगर का सॉल्यूशन दिया गया हुआ है, ठीक है। सो अब इसको क्या करते हैं, हम यहाँ पे लिख लेते हैं फॉर्मूले के अंदर, putting by putting all the values, all the values of, of the solution in the formula, ठीक है। हम इसको पुट करते हैं तो एक बार जब पुट करेंगे सो कुछ इस तरीके से, जो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, mass percent of the component, component, ठीक है। मैं इसको इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं। और यहाँ पे क्या था ऊपर, mass percent of, sorry, mass of the component in the solution, यानी कि कंपोनेंट में जो हमारे, हमने जो कंपोनेंट एडिशनल डाला है ऊपर से वो क्या था, 10 ग्राम शुगर। सो मैं इसको यहाँ पे 10 लिख देता हूँ, ठीक है। और जो हमारे पास में जो वाटर था, यानी ओ सॉरी, जो हमारे पास में सॉल्यूशन जो कि अभी हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया, ठीक है, ये जो टोटल मास हमारे पास में आया था वो कितना था हमारे पास में, 100, ठीक है। सो इसको भी नीचे क्या लिख देते हैं हम यहाँ पे, 100।
और यहाँ पे फॉर्मूले के अंदर मैंने आपको क्या बोला था कि जब भी परसेंटेज निकालते हैं यहाँ पे हंड्रेड लगाना जरूरी होता है। जहाँ पर भी आपको परसेंट दिख जाए कि Mass Percentage निकालो, ठीक है, mass percent of the component या फिर मास परसेंट ऑफ हमें वॉल्यूम निकालना है, अगर वॉल्यूम परसेंट निकालना है तो वहाँ पर भी आपको हंड्रेड लगाना होगा। सो ये तो हमने वैल्यू पुट कर दी। अब उसके बाद में क्या करना है, आप ये सिंपल सा मैथमेटिकल वे है, हमें हंड्रेड से हंड्रेड कट आउट करना है यहाँ पर, और जो हमारे पास में जो रिमेनिंग पार्ट है वो क्या बच जाएगा, टेन ग्राम। सो हमारे पास में जो यहाँ पे बच गया वो क्या है, टेन ग्राम हमारे पास में शुगर बच गया, तो यानी कि मास परसेंट ऑफ शुगर क्या हो गया हमारे पास में, वो है mass percent of sugar is is ten gram, यानी कि ये हमारा पूरा जो है आंसर हो गया है। हमने मास परसेंट ऑफ शुगर निकाल लिया है, ठीक है। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है या फिर आपको समझ में आई है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, सो आप लाइक कर सकते हो। सो प्लीज़ लाइक कीजिएगा इस वीडियो को। अगर आपको कोई भी डाउट है इस आ, मतलब कॉन्सेप्ट से रिगार्डिंग, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट था, ठीक है। सो जब कभी भी आपको कोई भी डाउट हो सो आप कमेंट कर सकते हो। आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो educationwave डॉट इन पे। आप हमारे Instagram हैंडलर को फॉलो कर सकते हो और हमें डीएम कर सकते हो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। सो आप हमें डीएम कर सकते हो। और ये हमारा फेसबुक का पेज है, आप हमें यहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। So again thank you so much for watching my video.